प्रवान अली साहब को आमंतित कर रहा हूं कुर्वान अली साहब इसमें क्योंकि आपने समाजवादियों का सबसे बड़ा रूल ही रहा है ऑपोजिशन का कहा भी जाता है कि उस सत्ता में नहीं बैठ पाते हैं उनको शायद वो नहीं है सत्ता कर चलाने का जितना उनको विप कि भूबका की बात कुर्वान अली साथ जी बहुत बहुत ही सामाइक विश्यों पर चल्चा चला रहे हैं और दर्शकों को जानकारी मिल रही है वड़ा अच्छा काम आपको मुबारक बात अब आते हैं जो विश्य है आज का कि लोगतंत्र में विपक्ष की भूमेका विपक्ष जैसी कोई चीज थी नहीं क्योंकि जो सभी लोग थे किवल एक राश्टी एस्वरम सेवक संग की विचारधारा को मानने वाले लोगों को छोड़ दें और हिंदू महासभा रामराज्य परिश्यत इस स्कूल अव थौट के अलावा बाकी सब लोगों ने राश् चरंपंती भी थे भगत सिंग के स्कूल के लोग भी थे सुभाश बावु के स्कूल के लोग भी थे और इसलिए 1947 तक सबका लक्ष एक ही था कि देश को आजादी कैसे दिलाई जाया और ये अंग्रेजी राज से कैसे मुक्ती पाई जाया लेकिन जब आजादी मिल गई सब्सक्राइश के तीन टुकड़े हो गए और उस वक्त समिधान सभा बनने की जब बात आई जो कि उनिस सो चालिस से ही शुरू हो गई थी तो उनिस सो सेंतालीस में कोशिश ये की गई कि जो राज्यों की निर्वाचित द्धान सभाएं हैं उनके जरीए समिधान सभा के स लेकिन बदकुस्मती से समाजवादियों और वामपंतियों ने इस समिधान सभा का वहिश्कार तिया और यह कहा कि चुके यह एडेल फ्रेंचाइस पर आधारिस समिधान सभा नहीं है इसलिए हम इसमें शामिल नहीं होगे और यहीं से एक तरह से विपक्ष की बुनियाद पड़ती है अब इसके साथ साथ तुछ दूसरे कारण भी हुए हाला कि 1947 से लेके 26 नवंबर 1948 तक समिधान बनाने का काम हुआ और 26 जनवरी 1950 को यह जो समिधान है हमारा इसे पारिद कर दिया गया यह लागू हो गया और इसी के तहट 1951 में पहले आम चुनाओ भी हुए लेकिन इस बीच कई और घटनाएं हुई मसलन उनिस और तालीस में गांजी जी की हत्या हो गई गांजी जी की हत्या के बाद कॉंग्रेस पार्टी ने अपने समिधान में संशुधन किया और कहा कि इसमें अलग विचारधारा या सदस्रता वाले लोग नहीं रह सकते नतीजे में सोशलिस्टों ने भी जो अब तक कॉंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के रूप में कॉंग्रेस पार्टी का हिस्सा थे कॉंग्रेस छोड़ने का फैसला किया और मार्च 1948 में यानि गांदी जी की हत्या के दो महीने बाद ही समाजवादियों ने जिन में प्रमक्ता से आचार नरेंदेव, जैप्रकाश नारायन, रामनो अलोया वगेरा शामिल थे, यूसुफ महर अली, मीनु मसानी, कमला देवी चटोपाद्या, इन लोगों ने अपनी अलग सोशलिस्ट पार्टी बना ली, अब यहां भी इस मुद्दे को लेकर सोशलिस्टों में भी काफी विवाद हुआ, क्योंकि आचार नरेंदेव और रामनो अलोया इस राय के नहीं थे, कि सोशलिस्ट पार्टी अलग बनाई ज और दूसरी ओर, जो सोशलिस्टों को कॉंग्रेस के अंदर नापसंद करते थे, दक्षर पंती लोग जिनने कहा जाता था, जैसे सरदारवल्ला, बाई पटेल, राजेंद परसाद, और यहां तक के मौलाना आजाद भी, उन्हों ने कहा कि भई तुम समाजवादी लोग आ तो तुम जो सूबा चाहो वो ले लो, जो मंतराले चाहो वो ले लो, लेकिन हमारे साथ रहो, अलग मत जाओ, लेकिन आचार नरिन देव और लुया की मनमर्जी के खिलाफ, जैप्रकार जी ने फैसला किया, कि हम रचनात मक्वे पक्षकी भूमिका निभाएंगे, और यह जो कॉंग्रेस पार्टी की सरकार है, इसको आइना दिखाने का काम करेंगे, और देश हित में हम इसके साथ सहयोग और विरोध करेंगे, तो यह कॉंग्रेस से निकले हुए सोशलिस्टों की गायबनी और सोशलिस पार्टी एक प्रमुक्र विपक्षिदल के रुप में साम आइनेमीज का मतलब मेरे पिखान मों विपक्ष की बात कर रहे हैं, और एनमीज चैलेंज अस तो थिंग, देश चैलेंग अस तो ग्रोध मेरा मूल प्रश्चिए है कि अभी एक नई बात चलने लगी है कि विपक्ष का किसी पार्टी का नाम आप समझ सकते हैं, कि हम इसको मिटा देंगे, भाजबाक आया है और हमेशा साब कि हम भारत से कॉंग्रस का नाम और निशान मिटा के रहेंगे, और लोग इसको कई जगा कोड भी करते हैं, देखिए विचारधारा अलग अलग हो सकती हैं, बात मेरी और आपकी एकमत नहीं हो सकता हूँ, गांधी की हत्य के बाद, जितनी मेरी याद हो, जितना मैंने आप उसको सही करेंगे, कहीं पर भी मैंने यह नहीं पढ़ा कि हम आरेसर और जंसंग को मिटा देंगे, बैन लगा, एक समय के बाद उन्होंने कुछ जो भी अपने काकस दिये, कि हम ठीक से काम करेंगे, क्या काम करेंगे, जो उस समय की सरकार को लगा कि इनकी जो भी इन्होंने हलफ नामा दिया है, वो ठीक कुछ उसके काम करेंगे, सरकार ने बैन हटा दिया, लेकिन जो एक नया शुरू हो गया है, कि विपक्ष को हम इसका मिटा देंगे, इस पर ज़रा समझना चाहेंगे आपसे, दुर्वान अल अनन्द भाई, देखिए, असल में जो लोगतंतर की आदर्श इस्तिती होनी चाहिए, किसी भी देश में वो भारत में नहीं है, हम उससे काफी दूर हैं, काफी पीछे हैं, लेकिन हमें एक बात नहीं भूलनी चाहिए, कि तीसरी दुनिया के देशों में, हम अकेले ऐसे देश हैं, कि जहां उननीस सो सेंतालीस में जो लोगतंतर का बीज बोया गया था, जो पौधा रोपा गया था, वो एक बड़े वटवरक्ष के रूप में आज हमारे सामने है, और पूरी दुनिया उसकी दाद देती है, उसकी मिसाल देती है, मैं जब तक पाकिस्तान और बंगलादेश नहीं गया था, और वहां का फौजी शासन मैंने नहीं देखा था, तब तक मुझे भी लगता था कि ये लोगतंतर तो फार्स है, क्योंकि आप जानते हैं, हमारा जो बैग्ग्राउंड है, वो वहर कांग्रेस वाद की घुट्टी के साथ में हम लोगों ने जनम लिया, तो लगता था कि हर बीमारी की जड़ कांग्रेस है, लेकिन जैसा आपने कहा कि कांग्रेस पार्टी और खास करके जवाहलाल नहरू कि इस बारे में दाद दी जानी चाहिए, कि उन्होंने किसी भी विचारधारा को खत्म नहीं किया, और कोई ऐसा काम नहीं करते थे, और वो सिर्च हुआ कर उस आलोचना को सुनते थे, और कहते थे कि यही लोक्तंत्र है और इसका होना बड़ा जरूरी है, लेकिन जब मामला ये आ जाए, अभी बात संजेर जी ने की किसाब जूट के आधार पर, अभी उन्होंने टू जी और त्री जी का और कॉं की दलाली की बात कही थी, वो सही थी, वो साबित कर पाए कि राजीव गांदी ने 64 करोर की दलाली खाई थी, आज तक साबित नहीं हुआ, और इस बात का एसास वी पी सिंग को हो गया था, और उन्होंने जब सोनिया गांदी को परदान मंसी बनाने की बात की और कोशिश की तो उस वक्त मैं कहा कि हम उससे घलती हुई मेरे कारण सामपरदाइक शक्तियां मजबूत हुई और ये सही है कि वीपी सिंग की जो सरकार बनी थी उसका एक पाया समाजवादी थी ये वामपंदी थी और दूसरा पाया भारती जरता पार्टी थी और उनके समर्थन पर वो सरकार बनी हुई थी मैं यही कह रहा हूँ कि आप जब व्यक्सिगत राजनी सी करने लगे अरे वीपी सिंग का क्या जगडा था राजीव गांदी से ताब वित्मंतरी से रक्षा मंतरी से लेकिन जब उनको लगा किसाब कही न कहीं उनको चोट की जा रही है व्यक्सिगत तोर पर कोई कोई आधश राजनी थी या से दांस की बात नहीं थी और भेश्टाचार भी वीपी सिंग्स देख रहे थे कि उनने सो असी से और आठासी तक कितना हुआ आधा इस देश में और उसके लिए कौन पार्टी सिम्मेधार थी और कहीं न कहीं वो भी उसके लिए जिम्मेधार थी लेकिन उनने बंवन्फाइन मौर्णिग यह लगा कि नहीं तो सारे वो आइडेलिजीकल कोई एक ता का वो था ही नहीं बिंदू और उसकी खीमत इस देश को चुखानी पड़ी और उसके बाद ये बिलकुल सही है कि मौनमुहन सिंग के मंसरी मंडल के बारे में जो कहा गया कि साविसना ब्रेश्टा चार कर दिया है और खुद उनको भी प्रेस कॉ गटबंदन की मजबूरियां हैं इसके चलते मैं चला रहा हूं सवाल ये है कि जो मुद्दों की बात होती है उसको दरकिनार नहीं किया जाना चाहिए आज राजनिती हो गई है कि MP MLA मंत्री बनने के लिए मुझे किसी का भी समर्थन लेने में और किसी को भी समर्थन देने में गुरेज नहीं है उसकी मिसाल महराष्ट है कि जहां शिफसेना और कॉंगरेस कोई कल्पना से भी बाहर चीज़ थी कि मिलकर के सरकार बलाएंगी गटबंदन चलाएंगी लेकिन दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त यह आपका फॉर्मूला हो जाता है असली बात पॉलिटिकल और बराबरी की बात, भाईynen चारे की बात वो इसमें कह दी गई है जो उसमें यकीन नहीं करता बहार धियान बहां ओड़ Umiddya ही करता हिंदूस्तान के समिधान में यकीन नहीं करता और वो इन सबका वेरोथी है अब हवाल यह है कि जब आपने ये सिलसला शू वी फौज आई थी, वो सब उसमें कितने क्रिमलन से मुझे आपको बताने की जरुवत नहीं है, और उसके अलावा जो फिर जनता पार्टी और जनता दल की सरकारों में भी जिस तरह के लोग आए, वो भी कोई उसके दूले हुए लोग नहीं थी, तो आपका अवाज अब ऐस दौराओंगा, कि जो भारत में लोग तंत्र है, जिसकी वज़े से आज एक चायवाला भी देश का प्रणान मंतरी बन जाता है, या वो गरीब का वो व्यक्ति कि जिसके घर में कभी चरपाई नहीं रही, वो मुख्यमंतरी बन जाता है, मंतरी बन जाता है, तो ये कोई कम नहीं है सवाल यह कि इसको बचा के कैसे रखा जाए और इसमें सफाई कैसे की जाए उसके लिए जो वो सिविल सोसाइटी जो कभी अन्ना हजारे के पीछे चल देती है अब अन्ना हजारे क्या थे ये भी माफ कीजेगा कोई ढ़की चुपी चीज नहीं है कि वो बीजेपी की हिंदू बहुन है तो अब कम्टीशन ये होने लगा है तो इसमें हमारी परंपराएं कहां चली गए हमारा समयधान कहां चला गया हमारा समयधान तो इस बात की जाज़त नहीं देता कि कोई सरकार जो है वो सामुई को रूप से किसी मंदिर में पूजा करें मैं पूजा के खिलाफ नहीं मैं किसी के हिंदू होने के भी खिलाफ नहीं लेकिन माफ कीजेगा ये ये तरीखा नहीं है जो हो रहा है आप नरेंद मोदी को कहते हैं कि आर्टी उतारते हैं जूते पेंके उतारते हैं चश्मा लगा के करते हैं या कैसे करते हैं कैसे ने करते हैं लेकिन आ ऐसा काम हम नहीं करेंगे तो आप भी वही काम करने लगे और आज माफ कीजेगा किसी भी दल में जिन में वामपंती दल भी शामिल है उस नेरेटिव को जो संग परिवार ने दोहजार चौदे में शुरू किया था उसके खिलाफ तो जाने दीजे उस पर जरा सी उगली उठा की भी हैसियत नहीं है हमने देखा अयोद्या का जज्जमेंट आया पूरे देश ने ऐसा सांप सौंग गया कि जैसे कुछ था ही ने सुप्रिम कोर्ट की महर लग लगा अब कौन बोलेगा इसका मतलब यह कि जो राजिनी थी उसको लेकर के हुई उसको भी जस्टिफाई कर करके आप कश्मीर को रखना चाहोगे जोगरफी को रखना चाहोगे लोगों में आपकी दिल्चस्पी नहीं है लोगों को आप कैद करके रख रहे हो उन्हें इंटरनेट तक नहीं दे रहे हो और आप यह कह रहे हो कि कश्मीर भारत का अभिन नंग कैसे हो जाएगा अभिन समिर्हान सभा होगी, उसका अलग एक नॉमन क्लेचर होगा, महां प्रधान मंत्री होगा, मुकह मंत्री नहीं होगा, गवर्न नहीं होगा, सद्र रियासर्प होगा, ये सारे वाइदे करके कश्वीर शेख अब्दॉल्ला ने भारत में मिलाया था, आज कोई कह सकता इन बातो हो, तो इसका मतलब ये अभी औरस बादर पीछा मत जाई, ये सिक्किम तो अभी 30-40 साल पहले ही मिला है भारत में, वहां आप अपना इंकम टेक्स कानून नहीं लागू कर सकते, क्योंकि आपने वाइदा किया था सिक्किम के लोगों से, कि हाँ ये हमारा इंकम टेक्स यहा आप आठ मुकद्वे, और जिन लोगों ने उसकी तहकी की, उसको अगा विरोध किया, उन पे 102 मामले यूए पी ए के सहता अपने दर्ज किये, इसे आप लोगतंसर कहो गया, लेकिन फिर भी मैं ये कहूंगा, कि पूरी तरह से इसको खारिज नहीं कर देना चाही, आज भी देश में बड़ी तादाद है, जो दिल से लोगतंसर में यकीन रखती है, जो मानावधिकारों की बात करती है, जो नागरिक सुतंसरा की बात करती है, और अभी सब कुछ खतम नहीं हुआ है, सवाल ये है कि जो ऐसे लोग जो बहरूपिये बन करके आपको ठगने के लिए और ये बताने की दरूरत है कि ये देश हिंदू राष्ट बनके एक नहीं रह सकता, ये जो अफीम पिलाई जा रही है, जो 2019 के लोगसवाई एलेक्शन में भी इसका इसका इस्तेमाल किया गया और अभी उत्तरप्रदेश के चुनाओं में भी किया जाने वाजा है, इसके अमेरिका में उतना नहीं, लेकिन ब्रिटिन में तो आज भी हाईट पार्क में खड़े हो करके, कोई भी रच्ती सरकारते खिलाफ जो चाहे वो बात कह सकता है, और उसे इस बात की गारेंटी है, कि उसके खिलाफ कोई कारवाई नहीं की जाएगी, ये बात आज भारत के ब और उधर केंद्र जो है वो उनकी जो भी स्वायता है या उनका जो भी एरिया उफ इंफ्लूएंस है उसको कर्व करना चाह रहा है, और ये टकराहत आहाल के दिनों में खुब देखी गई, सेंट्रल फोर्से आप भीज रहे हैं, मैंने कल एक लिस्ट मैं देख रहा था, 2005 स 2019 के बीच में, ED ने 1900 करीब केसे दर्श किये, 9 में कन्विक्शन हुआ है, बाकी ऐसे ही है, और सारा विपक्ष का आप नाम ले लीजे, किसी भी लीडर का, सब के उपर ED की रेडेड हुई, ये एक कहीं न कहीं विपक्ष को आप उसका इस्थान नहीं दे रहे हैं, आप जवाब दूँ, उसे पहले जब आप संधी पांडे साब से विपक्ष के नेता के बारे में बात कर रहे थे, उसके बारे में एक पहुत संक्षे में रखना चाहता हूँ, कि देखिए, आजादी के बाद, बावन, सत्तामन और बासट तीन आम चुनाओं में, कॉंग्रेस प जाल उपाद्या हार गए, लेकिन जेबी करपलानी हम रोहा से, रहमन और लोहा से, मीनु वसानी राजबोट से जीते हूँ, और जीतने के बाद, बासट में भारत-चीन युद्ध हो चुका था, इन लोगों ने पहली बार सदन में अविश्वास का प्रस्ताव रखा, जे लेकिन जवाहलाल नहरू ने उसे एकसेप्ट किया, स्पीकर के ज़रिये से, की भई, चर्चा होनी चाहिए, और इन लोगों का भी ये कहना था, कि हमें मालूम है, कि नहरू और कॉंग्रेस पार्टी के साथ प्रचन्ड बहुमत है, उनकी सरकार हमारे सावश्वास हैं, जो समस्याएं हैं, वो लोगों के सामने अवाम में लाना चाहते हैं, नतिजह ये हुआ कि तीन आने बना हम पंदर आने की बहर, और कई दिन तक मीडिया में चर्चा हुई, और लोगों को लगा के नहीं गई, ये संसत जो है मौन नहीं है, यहां उसकी आवास भी सुन नहीं करेगा, लोकतंत की तो ब्यूटी यही है कि आप विपक्षी की आवास सुने, जिजह मैंने कहा कि हमारे हाँ ये परंपरा सन 71 तक थी, कि विपक्ष बहुत कम सांसत थे, लेकिन उनकी आवास को कभी दवाया नहीं जाता था, इसी लिए हीरे नुखर जी, पीलू, है, जोतिर मेर वसू और एक लंबी अटल वहरी वाचपई, लंबी लाइन है जिनकी बात, और आपको यहां यह याद दे लाओ, कि मधूली मेय के प्रिविलेज मोशन पर, इंदरा गांजी की और वो पांचमें लोग सवाम में पेश किया था, वो प्रिविलेज मोशन सदन में बात कहने का और एक तरह से अविश्वास रखने का मादा था नेता होने, अब वो वैसे लोग हैं, न वैसा वेपक्ष हैं, न वैसी सरकारे हैं, और उसमें जो अभी बात कही गई, कि अगर सिविल सोसाइटी में यह बात खत्म हो गई, कि इनसाफ की बात करना, जा किसी गरानती की उमीद कर सकते हैं, या छनích कर रहा हो की सरकार से कॉए नितिश कुमार की सरकार से, में तो वो जुद ही उन पर टिका हुआ है, आत्मे आखाओं के, तो वो चाहें, किसी गे अंदोलन से आये हों, चाहें उनकी जो विशार नहीं ही हो, लेकिन आज तो विचारदहरा एक ही है और ऑमीत वर्षाह और नडेंद मोजी की विचारदहरा है जो से सेहमत है। वो सरवाइब करेगा जो सेहमत नहीं है वो condemn रहेगा या एक तरह से पूरेदार में डालते जाएगा लेकिन ये इस्तिती बहुत जादे दिन रहने वाली नहीं है इंद्रा गांदी से शक्तिशाली प्रधान मंत्री और नेता आजाद हिंदुस्तान में कोई नहीं और हमने देखा कि 19 महीने की इमर्जेंसी चलाने के बात जब कोई अपील नहीं थी वकील नहीं था दलील नहीं थी उनको भी हटना पड़ा तो कोई ये समझ ले के वो बहुत समय तक के लिए यहां आगया है राज करने के लिए ऐसा भी नहीं है लेकिन उसके लिए हाँ ये जरूरी है कि हमारे बीच संदी पांडे जैसे उसके लिए इस देश के अवाम को खासकर के लौजवानों को ये सोचना पड़ेगा कि हमारे मुलका मुस्तबिल दाव पर लगा हुआ है अगर हमें से बचाना है तो उसके लिए आगे आना पड़ेगा और इस विवस्ता को खत्म करना पड़ेगा जिस पे पूरी दुनिया कभी फक्र करती थी और आज कहती है कि ये कैसा देश है कि जहां नोट बंदी के नाम पर सो लोग लाइनों में खड़े खड़े मर जाते हैं हजारों लोग पेंड़ेमिक में मर जाते हैं उनकी लाशें गंगा में तेरसी रहती हैं नियोर्क टाइम से इसा दुनिया का कि दुनिया की कोई सरकार नहीं कर सकती और हमने तो एक अरब लोगों को ठीके लगवा दिये जो दुनिया में कहीं नहीं काम हुआ लेकिन असलियत क्या है आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं देश भी जानता हूं पूरी दुनिया भी जानती है लेकिन पूरी दुनिया हमारे उपर हस रही है हमारी टेजरी यह है कि हम इस पर हस भी नहीं सकते हैं